दोस्तों, यकीन मानो, सब्र रखना ही तुम्हारी सबसे बड़ी ताकत है। इसे खोलने के लिए तयार हो। सब्र और जूट सुनने में तो लडाई जैसा लगता है ना। बात ये है कि सब्र रखना एक बीज बोने जैसा है। तुम इसे पानी देते हो, इंतजार करते हो और धमाका, एक दिन तुम्हारे पास एक खुबसूरत पेड़ होता है। लेकिन जूट, जूट तो सिस्टम को धोखा देने जैसा है। हो सकता है कि ये तुम्हें जल्दी नतीजे दे, लेकिन ये हमेशा वापस आकर तुम्हें परेशान करते हैं। याद है ना कच्छुए औ खरगोश की कहानी? धीरे और लगातार चलने वाला ही रेज जीतता है मेरे दोस्त। जब तुम सब्र रखना चुनते हो, तुम बढ़ते हो, तुम सीखते हो, तुम मजबूत बनते हो और सबसे जरूरी तुम भरोसा बनाते हो, खुद पर और दूसरों पर ट्रस्ट। तो अगली बार जब तुम शॉटकट लेने का सोचो, फिर से सोचना, सब्र रखना चुनो, ये सिर्फ इंतजार करने के बारे में नहीं है, ये अपने आपको सबसे बहतर बनाने के बारे में है, सब्र बनाम जूट, सब्र ही जीतता है, हर बार सब्र रखो, मस्त रहो